आज आपको बताने वाला हूं कि किसी भी इसकाई में जैसे कि आप क्लिक करते हैं प्लेन बैक्ड्राउंड आप जो इसकाई होता है प्लेन लगता है विकुल वहाँ पर कोई जो इसकाई के पैचस होते हैं वहो नजर नहीं आते हैं आप शाहते हैं कुसमें लेखनused सके हो सके हैं लिए प्लेन के पादम شेया हैugen लिंक जो है वो description में आपको मिल जाएंगे आप simply वहां से डाउनलोड करके और images पर काम करके उन brushes को apply करके आपके सीख सकते है या कर सकते हैं या कहीं भी किसी जगए आप उन brushes के इस्तेमाल कर सकते हैं बिना किसी देरी के मां शुरू करेंगे उससे पहले कहना चाहूँगा चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंड कीजिए और बने रहे है मेरे साथ तो बिना किसी देरी के मां शुरू कर रहो है आपकर देखेंगे एक image जो desktop के ऊपर open है इस वक्त तो यहां पर मने चार इमेज़ेस पूपन करके रखी हुई है जहांपर हम इसकाइज एड करेंगे यहांपर ऑलमोस्ट ठोड़ा दोड़ा एक कई है लेकिन यहांपर कुछ इसकाइप पॉपप करेंगे तो किस तरीकी से करेंगे तो सबसे पहले जिससे brush का हम use करने वाले है वो brush हमें load करना होगा तो मैं आपको बता दूँं सबसे पहले हम यहां से brush select करेंगे brush select करेंगे यहां पर brush का एक icon आता है यहां पर अगर click करेंगे तो इस तरीकी का dialogue box बनके आएगा यहां पर अगर हम left click करेंगे keyboard की तो यहां पर options कही सारे आ जाएंगे तो यहां पर आ जाएगा preset manager हम preset manager को open करेंगे और यहां पर brushes जो आपके पास add है अभी तक जो आपने create करके रखें वह इसे मैंने upload करके रखें या download करके brushes रखें वह यह हैं मैं यहां पर एक नया brush load करना चाहते हूं तो उसके लिए क्या करूंगा मैं load पर जाओंगा और location दोगा जहां पर मेरे brushes save हो पहले से मैंने करके रखें तो मैं desktop पर करके रखें यहां पर cloud brushes के नाम से एक brush है जिसे मैं select कर रहा हूं और simply से open कर डूँगो open करने के पाद done आपने क्या किया वह brush जो है अपको शॉप के अंदर load हो चुका है जिसे हम इस्तेमाल करने वाले तो सबसे पहले क्या करेंगा हम brush को select थाई पहले से इस दुबारा brush पे आएंगी और select करेंगी कौन से cloud brushes देखें यहां पर पहले नहीं दिक रहा था cloud brush यहां पर अब दिखना start हो गया सबसे last में अगर इसे मैं click करूँ तो यहां पर clouds के shape आ जाएंगे अब इन brushes में से आपको कौन से use करना है यह depend करेगा आप तो मैं सबसे last में 917 करके मैं इससे इस्तेमाल करूँगा जो last से third number कर इसे click करके और simply देखें कि यह अगर आप इसका size बड़ा करना चाहेंगे तो बड़ा कर सकते हैं अब देखें यहां पर color select है white अगर मैं white करूँगा तो देखें कि इतना अच्छे से वह मर्ज होता हुआ नजर वहां पर नहीं आ रहा है लेकिन brushes हमें इस्तेमाल करना है सबसे पहले हम एक यहां से duplicate layer मना ल जो और brush का color जो है इस बार में color select करना चाहूंगे तो उसके लिए क्या करेंगे हम alt की प्रस करेंगे और यहां से blue color है यह blue color या जो तोड़ा सा different color है जो orange के साथ mix होता है वो color हम choose करेंगे और यहां पर simply patch करेंगे बहुत light color के यहां पर skies जो है आपको add होते हैं अब यहां प apply करेंगे तो यहां पर dark colors skies आब add कर सकते हैं बहुत ही easy तो अगर हम second image की तरफ जाएं जहां पर अगर आपको sky apply करना तो क्या करेंगे यहां पर हम choose करेंगे color white क्योंकि directly यहां पर पहले से ही white color आपको देख रहा है और मैं चाहूंगा इस बार मैं brush जो है वो पूल brush जो है व इसका तो simply एक बार यहां पर प्रस कर रहा है देखें बहुत अच्छे से यहां पर sky जो है आपको create होते हुए नजर आ रहा हुए तो यह बहुत ही easier तरीका है किसी भी जगह पर आपको brushes के थूरू आप sky add कर सकते हैं जो की fake नहीं लगेगा बहुत सहीं लगेगा कि हाँ वा अब थार्ड इमेज कर जाते हैं और ब्रस का शेफ जो है इस बाद दुबारा चेंड करते हैं और कोई और ब्रस इसके यहां पर एक डिफरेंट टाइप का brush जूज करना हुए इसमें थोड़ी से light warming जो ज़्यादा है इस वज़े से मैं क्या करूँगा इसका कलर जो है जब आप ब्लू कलर का है वहां पर आप रेड गलर का इसका ही लगा तो थोड़ा सा आजीव लगेगा तो आपको यह चीजे ध्यान में रख रहे होंगे तो यहां पर देखेंगे देखेंगे यहां पर बहुत और इंजी स्टोन है तो मैं क्या करूँगा ब्रस कर लिए और यहां पर आपको बहुत अच्छे से इसकाई नजर आ जाएंगे अगर आप उनको पेंट करते चले जाएंगे तो बहुत ज़्यादा ड्रामटिक भी लगना स्टार्ट हो सकता है लेकिन आप जब भी आप इससे इस्तमाल करें तो सिर्फ वन टैब ही इस्तमाल करें एक बड कर ले और सिंप्ली वन टाइम प्रेस कर सकता है तो वह एक पैच वहां पर जो है वह लग जाएगा अगर हम लास्ट की इमेज पर आए तो देखें यहां पर बहुत ही वाश ओट इमेज है तो इस तरीकी की इमेज इस पर आप ब्रस इस्तमाल करना चाहरें तो आपके लिए काफी ज्यादा कॉंप्लिकेटर होने वाला है तो जब भी आप ब्रस इसकाई जब आट करना चाहें तो कोशिच करें जिनका जो इसकाई पहले से थोड़ा सा डार्क होना जुरूरी तो यहां पर देखेंगे वाइट है तो वाइट कलर में किस तरीकी का इसकाई जाएगा सब्सक्रा आप अगया जाएए तो यहां पर देखेंगे तो इससे करेंगे तो पुछ इसद तरीका इसकाई डिखेंगे लिए तो यहां पर वाइट यहां पर हाइट ही आप्ला करें और यह कि आपिसिटी डेंसिटी जो है वो हाड है तो यहां माल लेज़े मैं एक डिफेंट टाइप का ब्रेस यूज़ कर रहा हूं और मैं इसे यहां पर तो देखें बहुत ही ड्रामेटिकली यह वर्क करना स्टार्ट करेंगा यहां पर इस तरीके से आप किसी भी इमेज़ में इसका ही क्रेट कर सकते हैं लेकिन यहां पर जो आप देख रहे हैं वो फेक लगेगा यह मैंने इमेज इस वज़े से चूज करी क्योंकि आपको लगन पतलब बनता नहीं है तो अगर आप देखें जैसे डिफरेंट इमेज जो मैंने आपको दिखाई हैं अगर आप सब्सक्राइब यहां पर पहले से ही डार्क है कुछ एरिया तो वहां पर इसका ही आप अप्लाई कर सकते हैं यहां पर आप चाहए तो बिल्कुल वाइट भी कर सकते हैं कि यहां पर और भी अच्छा लग सकता है जसे मान लिजें आपड़ आप में गृद आप την बंडल आप डिस्क्रिप्ट्रीं बाक्स में जाए और सुंप्ली वहां से डाउलोड करें और आप अपने इमेज्स पर इं इस मृश्स का सम्राइं एपा चाहूंगग करें बहुत यूसफूल आओ अगर यूसफूल है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें करें शेयर करें और आप से बहना चाहूंगा आप मेरी पुरानी वीडियो भी देखते हैं जो कि मैं पहले से ही कई सारे टूटूरियल्स मैंने आपको बना के दिये हैं जो आप देखें सीखें और दूसरों को भी सखें बहुत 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 धन्यवादार से लिए थैंक्यू